क्रिकेट वर्ल्ड कप में बुद्धवार को भारत और अफगनिस्तान के बीच मुकाबला होना है इससे पहले दिल्ली ट्रैफिक पुलिस ने यातायाद को लेकर एडवाईजरी जारी की है इसमें दिल्ली वालों को अरूर जेटरी इस्टेडियम के आसपास वाले रास्तों स से बच कर जाने को कहा गया है जो लोग मैस देखने आ रहे हैं उनके लिए भी एडवाईजरी जारी की गई है बता दें कि भारत और अफगनिस्तान के बीच बुद्धवार को दो पर दो बजे से मुकाबला होना है एडवाईजरी के मुताविक बहादूर साह जफर मार्ग और जे एलन मार्ग पर परिवर्तन या परतिबंध लागू रहेंगे दरिया गंद से बहादूर साह जफर मार्ग और गुरु नानक चौक से असप अली रोड़ पर भ्यारी वाहन और बसों की एंट्री नहीं होगी यह है रभाईजरी का लेटर पढ़ लेते हैं क्या है दे 10-2023 को अरूर जेटली स्टेडियम दिल्ली में निधरित किया गया है आम जनता के सुधा और सुरक्षा कार्णों से स्टेडियम में और उसके आज पास कुछ यातायात प्रतिबंध लगाए जाते हैं प्रावर्तन प्रतिबंध दर्यागंद से बाहदूसा जफर मार्ग और गुरुनानक चौक से असफ अली रोड तक सड़कों पर किसी भी भारी बाहन और बसों को अनुमति नहीं दी जाएगी यातिरों से नरोध है कि मैच के दिन यानिए 11-10-2023 को दोफर 12 बजे से रात 12 वजे तक निमनलिखी सड़कों का प्रयोग करने से बचें पहला राजगाट से जवाहरलाल नहरु मार्ग जो है व्यस्त रहेगा दूसरा कमला मार्केट से राजगाट तक जवाहरलाल नहरु मार्ग तीसरा तुर्कमान गेट से दिल्ली गेट तक असफ अली रोड स्टेडियं के दक्षिनी हिस्से में इस्थित है और इन गेटों पर प्रवेश बहादूर सा जफर मार्ग से अनुमत किया जाएगा दो गेट नमर्ब 8-9-10-11-12-14-15 सडग पर स्टेडियं के पूर्वी हिस्से में इस्थित है और इन गेटों पर प्रवेश अमबेटिकर स पास बादूसा जफर मार्क से अनुमत किया जाएगा तो आप सभी दर्श को सनरोध है कि यह जो जारी की गई है इसको अच्छे से पढ़ लें और याता यात में आप फसने से बचें और जाएं आराम से इंडिया और अफ़निस्तान का मैच का लुप्त उटाएं धन्यवाद झाल की जाएं झाल